इंडियन गुर्णमेंट ने 29 जून को भारत में टिक टॉक यूसी ब्राउजर शेरिट जैसे 59 एप्स को बैन कर दिया है जिसके बाद चीन का बयान सामने आया है और इस मसले को लेकर चीन के विदेश मंतरी जाओ लीजियन ने कहा है कि वो काफी ज़दा चिंतित हैं और सिती की जानकारी ले रहे हैं इधर चीनी अइप टिक टॉक ने 30 जून को कहा की वो भारत सरकार के आदेश के मुताबिक आप को बंद करने की प्रक्रिया में हैं कमपनी ने जोर देते हुए कहा कि उसने एप का इस्तिमाल करने वाली किसी भी भारती है कि जानकारी चीन या किसी और देश के साथ शेयर नहीं की है। साथ ही उन्होंने ये कहा है कि हमें खुशी है कि बाइट डांस कमपनी के 2000 से ज़्यादा लोग सरकार के आदेशों का पालन करते हुए इंडिया में सफलता पूरवक काम कर रहे हैं और हमें गर्व है कि इंडिया में टिक टोक के लाखों यूजर्स हैं और कमपनी ने कहा कि उ एक कॉन्फरेंस में कहा कि उन्हें डिफरेंट सॉर्सिस से कई शिकायते मिली हैं जिनमें एंड्रोड और आई ओएस प्लेटफॉर्म पर प्रेज़न कुछ मॉबाइल एप के मिस यूज के बारे में रिपोर्ट शामिल है इन रिपोर्ट के अकॉर्डिंग ये एप यूज इसकी जांच पड़ताल और प्रोफाइलिंग आखिरकार भारत की स्क्रियूनिटी और इंटीग्रिटी पर एक आगात है और इसके लिए एमर्जिंसी मेजर्स की रिक्वाइर्मेंट है